देखो फर्स्ट क्लास के अंदर हमने लेवल ऑफ इन्वेंट्री या कंट्रोल ऑफ इन्वेंट्री दो पार्ट सेक्शन में मैंने डिवाइड किया था इस चैप्टर को। एक था हमारा store ledger, valuation of inventory, और एक सेक्शन था कंट्रोल ऑफ इन्वेंट्री। तो लेवल ऑफ इन्वेंट्री के अंदर हमने EOQ तो हमें पता ही है कैसे निकालना है, EOQ का फॉर्मूला कैसे बना था ये भी देख लिया था हमने। यानी जो फर्स्ट पार्ट था जब तक वो नहीं देखोगे तो ये वाला पार्ट जिसको फर्स्ट पार्ट नहीं आता तो यहाँ प्रॉब्लम आएगी आपको। तो पहले फर्स्ट पार्ट का पूरा पता होना चाहिए, तब जाके आपको थोड़ा क्लियर हो जाएगा ये। अब लेवल ऑफ इन्वेंट्री में कुछ लेवल्स बनाए हुए हैं। पहला है रीऑर्डर लेवल। पहले हम रीऑर्डर लेवल होता क्या है, रीऑर्डर लेवल नाम से ही पता है, री का मतलब होता है दोबारा, ऑर्डर का मतलब क्या होता है आपको, अगर कोई सामान मंगवाना है उसके लिए सामने वाले पार्टी को जो ऑर्डर देते हो कि मुझे ये सामान चाहिए। लेवल, इसका मतलब ऐसा कौन सा सिचुएशन है जब कि आप फोन करके बोल दो कि सामान मुझे भेज दो। मान लो मैंने एक जनवरी को सामान मंगवाया, फर्स्ट जैन को, फर्स्ट जैन के बाद मुझे लगता है कि मुझे पच्चीस जनवरी को मंगा लेना चाहिए, सामान खत्म होने जा रहा है, तो जो पच्चीस जनवरी को मैं कॉल करूंगा वो होगा री ऑर्डर लेवल। तो री ऑर्डर लेवल कब हो जाना चाहिए, जब आपका मैक्सिमम यूज इनटू में मैक्सिमम टाइम, जितना यूसेज है मैक्सिमम वो हो जाए, और इनटू में मैक्सिमम टाइम, जब इतने इन्वेंट्री हमारा क्या हो जाए लेवल बचे, तो हमें क्या कर देना चाहिए, री ऑर्डर। क्योंकि हम हमेशा क्या करके चलते हैं कि जितना हमें स्टॉक चाहिए होगा दुकान में उतना नहीं रखते, उससे थोड़ा एक्स्ट्रा ही रखेंगे। तो मैक्सिमम हमें इतना तो दुकान के अंदर रखना ही रखना है। कितने टाइम के लिए, मान लो दस यूनिट है मैक्सिमम एक दिन का और बीस दिन आपका है, तो दस इंटू में बीस, दो सौ, तो दो सौ यूनिट तो दुकान के रखना ही रखना है। अगर दो सौ यूनिट से कम गया तो रीऑर्डर कर दो फोन करके। तो ये क्या है हमारा रीऑर्डर लेवल। इसके बाद मिनिमम लेवल, इससे अगर कम गया आपका तो डेंजर लेवल में पहुंच जाओगे। यानी अगर इससे कम जाता है तो हो सकता है माइट भी कस्टमर आपका दुकान से चला जाए। तो जैसे कि मिनिमम लेवल का फॉर्मूला क्या लिखा है मैंने, R O L. R O L क्या होता है, रीऑर्डर लेवल। यहां से ये निकालोगे, माइनस में ब्रैकेट स्टार्ट है नॉर्मल यूसेज या फिर एवरेज यूसेज। अगर नॉर्मल दे रखा है तो नॉर्मल लिख लेंगे, अगर नॉर्मल नहीं दे रखा तो हम क्या लिख लेंगे, average. Multiply normal and average time, इसको लीड टाइम भी बोलते हैं और नॉर्मल आप टाइम भी बोल सकते हो, ठीक है। तो हम अभी प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी देखेंगे इस पे तो क्लियरिटी हो जाएगा। तो सबसे पहले रीऑर्डर लेवल का फॉर्मूला क्या था, मैक्सिमम यूज इनटू में मैक्सिमम टाइम। इसके बाद हमारा क्या है यहाँ पे मिनिमम लेवल। मिनिमम लेवल में क्या है, रीऑर्डर लेवल, पहले ये निकालना पड़ेगा, उसके बाद ही ये आप मिनिमम लेवल निकाल सकते हो। इसका एक और फॉर्मूला है वो बाद में हम डिस्कस करेंगे।
मैक्सिमम लेवल, मैक्सिमम लेवल का फॉर्मूला वो लेवल है कि इससे ज्यादा मत रखना, इससे ज्यादा आप रखते हो तो आपका वेस्टेज ही होना है वो। तो मैक्सिमम लेवल में क्या है हमारा आर ओ एल, यानी आर ओ एल क्या होगा हमारा, रीऑर्डर लेवल को ही हम क्या बोलेंगे आर ओ एल। और आर ओ क्यू, यहां पे आर ओ क्यू क्या होता है हमारा, आर ओ क्यू, इसको अगर मैं बोलूं तो रीऑर्डर क्वांटिटी, रीऑर्डर क्वांटिटी। अब रीऑर्डर क्वांटिटी क्या होता है, इसको हम EOQ को ही दूसरा नाम है ये। EOQ तो पता है आपको क्या होता है, टू ए ओ अपॉन में सी का अंडर रूट, ये क्या होता है हमारा EOQ. तो EOQ को ही क्या बोलते हैं, रीऑर्डर क्वांटिटी। तो मैक्सिमम लेवल का फॉर्मूला क्या है, R O L reorder level, यानी यहां से निकलेगा EOQ और आर ओ क्यू यानी EOQ हम निकालना जानते हैं कैसे निकालना है। इसके बाद मिनिमम यूज इनटू में मिनिमम टाइम, ये वो लेवल है, इससे ऊपर अगर अपने बिजनेस में स्टॉक को रखोगे ना तो आपका स्टॉक बेकार ही जाएगा, इधर उधर आपको पड़ा हुआ मिलेगा, इस तरीके से हम समझ सकते हैं। एवरेज लेवल, एवरेज लेवल तो आपको पता ही है, minimum maximum divided by two, तो सेम, यानी इसका जो आंसर आएगा, इसका जो आंसर आएगा, इन दोनों को प्लस करके डिवाइड किससे करना है हमें, टू से, ये आ जाएगा एवरेज लेवल। एक और फॉर्मूला हमारा एवरेज लेवल का है, minimum level plus one by two E O Q. देखो मैथमेटिक्स में नॉर्मली क्या होता है, आप एक क्वेश्चन को करते हो, उसको करने के बहुत सारे फॉर्मूले होते हैं, लेकिन आप बोलते हो कि ऐसे कर लो चाहे ऐसे कर लो, आंसर क्या आ रहा है हमारा सेम, लेकिन कॉस्टिंग में वो रूल नहीं चलेगा आपका। आप इससे करोगे और इससे करोगे, दोनों से निकलेगा एवरेज लेवल, लेकिन दोनों का आंसर अलग होगा और दोनों का आंसर हमारा करेक्ट माना जाएगा। हम किससे करें, जो भी हमारा एप्लीकेबल हो सकता है फॉर्मूला उससे हम कर देंगे। सपोज करो क्वेश्चन में आपको EOQ दे देता है और मिनिमम लेवल दे देता है, तो मैं यहां जाऊंगा, मैं मैक्सिमम के चक्कर में क्यों पढ़ूंगा, ठीक है ना। लेकिन याद रखना दोनों से आंसर क्या आएगा हमारा, अलग आएगा, और दोनों ही आंसर हमारा क्या माना जाएगा, करेक्ट माना जाएगा, ठीक है ना। उसके अंदर ऐसा मत समझना कि आंसर अलग आ रहा है तो गलत है। तो कुछ लेवल ऑफ इन्वेंट्री है, इसके अलावा भी कुछ लेवल है जिसका हम डिस्कशन करेंगे, जैसे कि डेंजर लेवल। डेंजर लेवल मतलब आपके दुकान से कस्टमर अब चला जाएगा, margin of safety, stock turnover ratio, कुछ रेशोज भी यहाँ पे आ सकता है, लेकिन बीकॉम प्रोग्राम के अंदर सिर्फ इतने ही पार्ट से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो लास्ट सेक्शन में हमने क्या करा था, EOQ, और अब हमारा अगला सेक्शन कौन सा है हमारा, लेवल ऑफ इन्वेंट्री। तो एक बार इस वाले पॉइंट को जिसका रहता है वो फटाफट से नोट कर लीजिए, फिर हम आपके बुक का सीधा प्रैक्टिकल या इलस्ट्रेशन जो भी आपके बुक में वो क्वेश्चन करूंगा, फिर उसके बाद देखते हैं आगे क्या करना है, ठीक है।
टू पॉइंट एट में क्या कहता है, the following information available in respect of material number thirty. अब मटेरियल नंबर थर्टी हो, सिक्सटी हो, फिफ्टी हो, ये क्वेश्चन का सिर्फ नंबर है, इसका कोई यूज नहीं होना आपके इसमें, ठीक है ना। कहता है री ऑर्डर क्वांटिटी दे रखा है, तो री ऑर्डर क्वांटिटी का मतलब आपको क्या गिवन है, E O Q, reorder quantity E O Q दे दिया। री ऑर्डर आपको पीरियड दे रखा है यहाँ पे फोर टू सिक्स, जो टाइम दे रखा है आपको री ऑर्डर का वो कितना दे रखा है, चार से छह। तो जो चार है वो मिनिमम है और जो छह है वो मैक्सिमम है। अगर मेरे से एवरेज पूछो तो दोनों को जोड़ के दो से डिवाइड कर देंगे, जो आंसर आ गया पांच, ठीक है। इसके बाद बोलता है मैक्सिमम कंजम्पशन, कंजम्पशन बोल लूं, यूसेज बोल लूं, यूज बोल लूं, बात एक ही है। तो मैक्सिमम कंजम्पशन चार सौ, मिनिमम कंजम्पशन तीन सौ unit, minimum sorry normal consumption तीन सौ और मिनिमम आपका ढाई सौ। तो यहां पे अलग अलग तरीके से कंजम्पशन कंप्यूट क्या करना है, री ऑर्डर लेवल, यानी पहला पॉइंट बोला इसने, हमारा क्वेश्चन नंबर कौन सा है, seven point two point eight. Question number one reorder level, इसको मैं आर ओ एल बोलूंगा, आप ध्यान रखना, ठीक है। फॉर्मूला बोलता है मैक्सिमम इंटू मैक्सिमम, बताइए मैक्सिमम यूसेज कितना था, चार सौ, ये लिखा मैंने, फॉर्मूला ऊपर ही लिखा है, मल्टीप्लाई बाय मैक्सिमम टाइम छह, तो आंसर आ गया हमारा यहां पहले वाले का चौबीस सौ। किसी को डाउट इसमें? चलिए सेकंड पार्ट करते हैं। सेकंड पार्ट में क्या डिमांड किया है क्वेश्चन ने, आपको मिनिमम लेवल बताना है। तो मिनिमम लेवल के लिए आपके सामने फॉर्मूला है मिनिमम लेवल का, आर ओ एल निकाल लिया हमने चौबीस सौ माइनस नॉर्मल और एवरेज, प्रायोरिटी पहले नॉर्मल को देंगे, अगर नॉर्मल नहीं है तो एवरेज पे आएंगे। तो क्वेश्चन में नॉर्मल है क्या? है नॉर्मल। नॉर्मल कितना है? तीन सौ। इनटू में नॉर्मल टाइम नहीं होगा, अगर दे रखा है तो ठीक है, मैंने लिख दिया हालांकि नॉर्मल, वैसे एवरेज टाइम ले लेंगे। तो एवरेज टाइम क्या आ गया? पांच। समझ में आया आपको ये? तो अब यहां पे आ जाएगा हमारा पंद्रह सौ, चौबीस सौ में से तो नौ सौ। कोई डाउट इसमें? दो पॉइंट हम कर चुके हैं। पॉइंट नंबर थ्री पे चलते हैं। थ्री पॉइंट क्या बोलता है? Maximum level. Maximum level में क्या करना चाहिए? फॉर्मूला ये रहा मैक्सिमम लेवल का, R O L reorder level, जो कि आया हमारा चौबीस सौ plus R O Q question में दे रखा है हमें, अगर नहीं दे रखा होता तो पहले हम उसको फाइंड करते, ठीक है, जो कि क्या आया दे रखा है पंद्रह सौ, माइनस और bracket start, minimum into minimum, यहां पे एवरेज नॉर्मल का कोई चक्कर नहीं है, मिनिमम कितना है हमारा टू फिफ्टी और टाइम है हमारा चार, एक हजार हो गया ये, तो चौबीस सौ प्लस में पंद्रह सौ, थर्टी नाइन हंड्रेड में से वन थाउजेंड माइनस करोगे तो ट्वेंटी नाइन हंड्रेड, ये लो ये आ गया। फोर्थ पॉइंट क्या कहता है, Average, average level. Average level की अगर मैं बात करूं तो दो फॉर्मूले हैं, दो आंसर, मैं दोनों से करके दिखा देता हूं। तो पहला क्या कहता है हमारा minimum plus maximum divided by two, तो मिनिमम है हमारा नौ सौ, मैक्सिमम आया ट्वेंटी नाइन हंड्रेड और डिवाइडेड बाय टू, तो आंसर क्या आया रिजल्ट में उनतीस थर्टी एट उन्नीस सौ, ठीक है। इसके बाद अगर और वाला मेरे से पूछते हो तो और वाला भी मैं करके दिखा देता हूं। मिनिमम लेवल जो कि हमारा है नाइन हंड्रेड और प्लस में EOQ जो कि कितना है पंद्रह सौ divided by two, one by two कर दूं या डिवाइड टू रख दूं, तो सात सौ पचास और नौ सोलह सौ पचास, ये देखिए, ठीक है। ये हमारा एक एग्जाम्पल, बिल्कुल देखो अगर आपको फॉर्मूला याद है, इसके ऊपर थ्योरी भी आएगा, थ्योरी की मैं बाद में डिस्कशन करूंगा। अगर फॉर्मूला याद है तो आपको सात नंबर का क्वेश्चन, साढ़े सात नंबर का क्वेश्चन इस टाइप का आता है, सिर्फ आपने पुट करना है। क्या दे रखा है,
बारह सौ नहीं आएगा।
आ, इसको डिवाइड करेंगे साढ़े सात सौ होगा ना, साढ़े सात सौ और नौ सौ, साढ़े सोलह सौ, ठीक है, क्लियर। एक बार ये वाला पॉइंट आप नोट करिए, इसके बाद इससे एडवांस क्वेश्चन जो है वो देखते हैं हम। इसके अंदर पहले हम एक कॉन्सेप्ट देखेंगे, फिर उस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड उससे जो एडवांस क्वेश्चन है वो देखेंगे। पहले मैं एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछता हूं आपसे कि <coughs> किसी भी प्रोडक्ट को बनाने में क्या पॉसिबल है, किसी भी प्रोडक्ट को बनाने में क्या पॉसिबल है कि उसके अंदर एक से ज्यादा कंपोनेंट लगता हो? पॉसिबल है। बहुत सारे प्रोडक्ट है जिसके अंदर एक ही कंपोनेंट से बन रहा है और बहुत सारे प्रोडक्ट है जिसके अंदर एक से ज्यादा कंपोनेंट्स बनता है। सपोज करो मैं अगर आपसे पूछूं टी की, अगर आप टी यानी चाय अगर आप बनाते हो, वन कप ऑफ टी की मैं बात करूं, तो अगर मैं चाय की बात करूं तो चाय के अंदर आपके क्या क्या कंपोनेंट्स है बता सकते हो? एक आपका चीनी यानी शुगर है, और मिल्क है आपका, और ये सब फालतू चीजें नहीं <laughs> मेन चीज बताओ। एक टी, ये तीन चीजें रखते हैं, बाकी बहुत सारी चीजें डल सकते हैं, लेकिन नॉर्मल चाय की बात कर रहे हैं, स्पेशल चाय नहीं है। हाँ वाटर भी है, वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है। तो जो फ्री ऑफ कॉस्ट है उस कंपोनेंट को हटा देते हैं, मैं सिर्फ मिल्क की बात कर रहा हूं। तो एक टी को बनाने में तीन कंपोनेंट्स और एक कप टी बनाने में क्या क्या कितना कंपोनेंट्स लगेगा मैं बता देता हूं। मान लेते हैं एक एम कंपोनेंट है, एक एस कंपोनेंट है, एक टी कंपोनेंट है। मान लेते हैं मिल्क जो है वो हंड्रेड एम एल लग रहा है, और जो ये है ये आपका मान लेते हैं कि दस ग्राम है, और जो टी है वो मान लेते हैं कि पांच ग्राम, ठीक है। और आज मुझे गेस्ट के लिए मुझे टी प्रिपेयर करना है, सपोज करो, या तो सौ हो सकते हैं या तीन सौ हो सकते हैं, सौ और तीन सौ बीच का मैंने डिटेल दिया। तो यानी मेरा जो है प्रोडक्ट बनाना है मिनिमम कितना, सौ, और मैक्सिमम बना तो अब मुझे ये सारा पहले से अगर सौ कप बनाना है या तीन सौ कप बनाना है, मुझे उसके लिए सारा ये सामान जो कंपोनेंट है इंतजाम तो पहले से ही करके रखना होगा। तो अब मुझे सबसे पहले मैं ये जानना चाहता हूं कि मिल्क कितना लेके आओगे, मिनिमम के लिए भी बताना है आपने, और अगर मैक्सिमम बनाओगे तो भी बताना है। पहला कंपोनेंट्स मिल्क, बताओ मिनिमम अगर बनाते हो आप, आप अगर मिनिमम बनाते हो तो मिल्क कितना लाओगे। सिंपल सा लॉजिक है कि आपको हंड्रेड एम एल चाहिए, यानी सौ ग्राम बोल लो आप, और सौ कप बनाने हैं तो हंड्रेड इंटू में यानी दस हजार, जो कि दस हजार अगर हम देखें तो कितने ए, ए, लीटर के बराबर हो जाता है हमारा, दस लीटर, ठीक है ना, दस लीटर के बराबर चाहिए हमें। मैक्सिमम हुआ तो कितना आ जाएगा हमारा, तीन सौ मल्टीप्लाई बाय बताओ हंड्रेड, यानी कितना आ गया हमारा, यानी तीस हजार, जो कि किसके बराबर हो जाएगा हमारा तीस लीटर। यानी अगर मेरे पहले मैं जो ऑर्गेनाइज करने जा रहा हूं, मैं जहां मुझे टी की जरूरत है, तो उसके लिए सबसे पहले मैं मिल्क का इंतजाम कर लिया, और मिल्क कितना चाहिए वो आपने मुझे बता दिया, सर ऐसे ऐसे कर लो और ये आपका मिल्क आ जाएगा। अब मुझे एस कंपोनेंट्स की जरूरत है, सपोज करो दस ग्राम है, दस ग्राम चाहिए और बनाने कितने हैं मुझे कंपोनेंट्स, तो कितने आएंगे, हजार, हजार ग्राम यानी एक किलो आ गया, ठीक है। आप ग्राम में ही आंसर दे दो, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद मैक्सिमम अगर मुझे बनाना पड़ा तो कितना इंतजाम करना पड़ेगा बताओ, तीन सौ यूनिट बनेगा और एक यूनिट पे खर्चा सौ ग्राम यानी तीन हजार ग्राम यानी तीन किलो मुझे चीनी का इंतजाम करना पड़ेगा। ठीक है, अब मैं बात करता हूं थर्ड कंपोनेंट जो कि है चाय की पत्ती, पांच ग्राम लग रहा है। अगर सौ आएंगे तो कितना आएगा, पांच इंटू में यानी पांच सौ ग्राम, और यहां कितना लगाओगे बताओ, पांच इंटू में यानी डेढ़ किलो के आसपास। बस मैं ये समझाना चाहता हूं कि आप जब एक प्रोडक्ट फिनिश करोगे तो उसके अंदर मेरे तीन मटेरियल लगा है, आपको कितने यूनिट बनाना है उसके लिए लेवल मैं पूछ सकता हूं। यहां पे मैं ऐसा पूछ सकता हूं, बताओ मिल्क का मिनिमम लेवल कितना रखोगे। मैं बोल सकता हूं कि मिल्क का एवरेज लेवल बताओ। मैं बोल सकता हूं मिल्क का रीऑर्डर लेवल बताओ, क्योंकि स्टॉक ही है ये भी, ठीक है ना, प्रोडक्ट भी स्टॉक है हमारा और ये भी हमारा एक तरीके से कंपोनेंट भी स्टॉक है। मैं बोल सकता हूं टी का बताओ एवरेज लेवल क्या होगा, तो टी का एवरेज लेवल निकालने के लिए आपको मिनिमम लेवल निकालना पड़ेगा पहले, फिर मैक्सिमम लेवल निकालना पड़ेगा, डिवाइडेड बाय टू करना पड़ेगा। अगर मैं टी का बोलता हूं भाई आप मिनिमम लेवल बताओ, तो सबसे पहले टी का आपको आर ओ एल चाहिए, reorder level, maximum usage, maximum usage कितना है हमारा टी का, पंद्रह सौ, मैक्सिमम टाइम क्वेश्चन में गिवन होगा, ठीक है, तो ये आ जाएगा। उसके बाद क्या देखेंगे, माइनस में मल्टीप्लाई नॉर्मल यूसेज या average usage multiply by normal time. तो हमें कितने यूनिट बनाना है उसके हिसाब से कंपोनेंट्स के मल्टीप्लाई करके हम यूसेज निकाल सकते हैं या नहीं निकाल सकते। यानी इन सभी का मिनिमम यूसेज है ये, और ये क्या है हमारा मैक्सिमम यूसेज। इसी बेस पे ना हम एक क्वेश्चन प्रैक्टिकल ट्राई करेंगे। आपके बुक का प्रैक्टिकल प्रॉब्लम टू क्वेश्चन में क्या कहता है, <coughs> आपको एक प्रोडक्ट बनाना है, manufacturing its product, a company use three raw material, यानी इसको एक प्रोडक्ट बनाना है, कंपनी ने थ्री रॉ मटेरियल यूज करना है, ए बी और सी, ये मटेरियल का नाम है। इसके बाद आगे क्या कहता है कंटिन्यू में आपके question, <coughs> raw material A B C, usage of unit of product, एक यूनिट बनाने के लिए ए का कितना कंपोनेंट्स लगेगा पता है, दस, बी का कितना कंपोनेंट लगेगा चार, और सी का कितना कंपोनेंट लगेगा छह। अब हमें इसका निकाल के दिखाना है, <coughs> एक तो मैक्सिमम क्योंकि यूज करेंगे हम क्वेश्चन में, एक मिनिमम। आप मुझे बताना अब कितने यूनिट प्रोड्यूस हुआ। यहां पे आपको रीऑर्डर क्वांटिटी दे रखा है, रीऑर्डर क्वांटिटी क्या होता है हमारा ई ओ क्यू दे रखा है, आपको रेट भी दे रखा है। रेट का यूज हम वैसे क्वेश्चन के सिर्फ ई ओ क्यू निकालने के काम में आता है, बाकी reorder level, minimum level, maximum level में कहीं भी रेट का काम आया था क्या? नहीं आएगा। डिलीवरी टाइम आपको दे रखा है one two three, one minimum और थ्री मैक्सिमम। आपको ऑर्डर लेवल दे रखा है, री ऑर्डर लेवल है ये, रीऑर्डर लेवल का मतलब आर ओ एल जो हमने फर्स्ट देखा था, मैक्सिमम यूसेज इनटू में मैक्सिमम टाइम। मिनिमम लेवल भी दे रखा है एक क्वेश्चन में। क्वेश्चन में कहता है वीकली प्रोडक्शन है वो टाइम टू टाइम पे वराई करता है, यानी चेंज हो सकता है, हो सकता है एक सौ पचहत्तर यूनिट हो और हो सकता है दो सौ पच्चीस यूनिट हो, और आगे एवरेज भी इसने दो सौ दे दिया तो दोनों को ऐड करके आप दो सौ ही निकालोगे। तो मिनिमम यूनिट कितने बनेंगे ये पता चल गया, मैक्सिमम मिनिमम एक सौ पचहत्तर और मैक्सिमम दो सौ पच्चीस। तो मुझे मैक्सिमम ए का कितना यूसेज हो सकता है, दो सौ पच्चीस अगर हमें बनाना हो तो ए का कंपोनेंट्स कितना लगेगा, दस, तो कितने बन जाएंगे ये
दो हजार ढाई सौ।
<clears throat> बाईस सौ पचास। ए का मिनिमम कितना लगेगा, अगर मिनिमम बनाएंगे तो एक सौ पचहत्तर कंपोनेंट्स यूनिट बनेगा और एक पे खर्च कितना होगा दस, यानी तो बताओ ए का मिनिमम यूनिट कितना यूसेज, ए का मिनिमम यूसेज
मिनिमम
सत्रह सौ पचास, मैक्सिमम यूसेज।
बाईस सौ पचास।
क्वेश्चन ऐसे ही निकाला ना हमने, मल्टीप्लाई क्यों किया जा रहा है समझ में आ रहा है, जैसे कि पहले मैंने एग्जांपल लिया था मिनिमम मैक्सिमम निकालने के लिए, इसी तरीके से बी का बताओ मैक्सिमम क्या आएगा, दो सौ पच्चीस यूनिट तो बनेंगे ही, और बी का चार होगा यूज, चार ही है तो कितने आएंगे आपके आठ नौ सौ, और इसका मिनिमम बताओ क्या आएगा एक सौ पचहत्तर, और एक कंपोनेंट्स में चार लगेंगे बी के, सात सौ।
हाँ, चार। वन सेवेंटी फाइव। सात सौ।
सी का चेक करते हैं, सी का मैक्सिमम क्या लगेगा बताओ, दो सौ दो सौ पच्चीस तो लगेंगे हमारे यूनिट बनेंगे, और इसके अंदर लगेगा हमारे कितने यूनिट, छह, तो एक हजार पचास, और मिनिमम कितना लगेगा एक सौ पचहत्तर,
छः। भैया वो तेरह सौ पचास।
तेरह सौ पचास,
हाँ।
भैया दो सौ पच्चीस है वो, ना कि ढाई सौ।
दो सौ पच्चीस, ठीक है दो सौ पच्चीस। अब बताओ एक सौ पचहत्तर से मल्टीप्लाई करेंगे कितने का, सिक्स, एक हजार पचास।
सिक्स वन six zero.
ये तो बस मैंने एक अपने जनरल नॉलेज के लिए, ऑब्जर्वेशन के लिए, क्योंकि फॉर्मूले में बहुत ज्यादा मिनिमम और मैक्सिमम यूसेज होता है तो हर कंपोनेंट्स का अलग अलग बताया गया है, इसलिए मैंने ये अपने लिए प्रिपेयर कर लिया ताकि हम क्वेश्चन करने में कंफ्यूज ना हो। अब क्वेश्चन में डिमांड क्या करता है, बोलता है भाई मिनिमम लेवल ऑफ ए निकाल के दिखाओ। चलो निकाल देते हैं minimum level of A, first part minimum level, formula याद है, R O L minus normal, लेकिन यहां नॉर्मल तो क्वेश्चन में है नहीं तो एवरेज लिख रहा हूं, यूज इनटू में एवरेज
Nine.
Time, ठीक है। अब <coughs> एवरेज यूज लिखा नहीं मैंने, अगर मैं एवरेज यूज यहां पर लिख दूं, एवरेज यूसेज, तो दो सौ यूनिट था ना, तो एवरेज होगा दो सौ इंटू में दस,
हाँ। दो हजार
दो हज़ार। बी का कितना होगा दो सौ पचास, दो सौ सॉरी दो सौ
आठ सौ। सौ।
दो सौ इंटू चार,
दो सौ इंटू चार। ये भी अपने नॉलेज के लिए निकाल रहा हूं, क्वेश्चन में पता नहीं यूज हो ना हो,
दो सौ इंटू छः,
बारह सौ।
बारह सौ।
अब आपसे पूछा है मिनिमम लेवल किसका, ए का, बी का, सी का। ए का पूछा है तो ए का सारा इंफॉर्मेशन लेंगे। आर ओ एल, ए का पहले आर ओ एल निकालो भाई, दे रखा है क्वेश्चन में, बताओ आठ हजार दे रखा है R O L.
आठ हजार।
Reorder level दे रखा है ना, दे रखा है।
हाँ।
माइनस में एवरेज यूसेज
एवरेज
दो हजार।
दो हजार मल्टीप्लाई एवरेज टाइम तीन और एक चार दो, ये लो पहले का आंसर आ गया दो चार हजार, तो answer is
दो।
आठ हजार माइनस चार।
four thousand. Second का आंसर, सेकंड में क्या पूछा है क्वेश्चन में, ध्यान से देखो। सेकंड में बोलता है भाई मैक्सिमम स्टॉक लेवल ऑफ किसका निकालो, बी का मैक्सिमम लेवल। इसका फॉर्मूला क्या है भाई, आर ओ एल प्लस में R O Q minus minimum into minimum time. चलो आर ओ एल क्वेश्चन में दे रखा है हमें, बताओ
चार हजार सात सौ
चार हजार सात सौ पचास।
चार हजार सात सौ पचास, और आर ओ क्यू भी दे रखा है, बताओ
री ऑर्डर क्वांटिटी पाँच हजार। पाँच हजार।
बी का निकाल रहे हैं ना हम, चलो बी लिख देता हूं यहां पांच हजार, ठीक है, minus minimum usage of B, B का मिनिमम ये रहा हमारा सात सौ, और time
हाँ। पाँच सौ। Three two five zero.
three to five है तो थ्री आ जाएगा। सॉल्व करिए, सैंतालीस और ये आएगा नाइन्टी सेवन फिफ्टी और माइनस में इक्कीस सौ, बताइए क्या आया,
Seven six five zero. Seven six five zero.
Seven six five zero. चलिए ये पार्ट भी हो गया। अगला पार्ट कौन सा करना है बताओ,
Reorder level of C.
Reorder level of C का रीऑर्डर लेवल निकालना है।
C.
सबसे आसान maximum into reorder level, maximum into maximum
Time.
use into maximum
Time.
time. अब reorder level maximum C part, C part का मैक्सिमम तेरह सौ पचास, मल्टीप्लाई टाइम तो दे रखा है हमें, बताओ चार, बताइए अब
पाँच हजार चार सौ।
फिफ्टी फोर हंड्रेड, बिल्कुल सही आंसर। इसके बाद फोर्थ पार्ट क्या पूछा है,
Average stock level of A.
Average level of, जब ए का एवरेज लेवल इसने पूछ लिया, अगर हमने ए का मिनिमम लेवल निकाल लिया तो इससे भी निकाल सकते हैं, और एक फॉर्मूला और भी है, maximum plus minimum divided by two, मैं दोनों से कर देता हूं। तो मुझे ए का एक और एक्स्ट्रा पार्ट करने जा रहा हूं, कौन सा लेवल निकालने, मैक्सिमम, क्योंकि मुझे ए का मैक्सिमम लेवल, क्या क्वेश्चन में दे रखा है ए का मैक्सिमम लेवल? नहीं दे रखा, तो मैक्सिमम लेवल निकाल लेते हैं हम ए का।
ए का मैक्सिमम लेवल क्या होगा? R O Q, R O L. R O L क्या है हमारा ए का, बताइए? आर ओ एल निकालना पड़ेगा ए का, तो क्या होगा?
एक का आर ओ दे रखा है
आठ हजार।
दे रखा है बताओ, आठ हजार दे रखा, तो ई ओ क्यू भी दे रखा है बताओ, दस हजार, minus minimum usage A,
आठ हजार।
सत्रह सौ पचास।
time भी दे रखा है बताओ,
टाइम है का।
एक
हाँ।
एक, तो कितना हो गया? अठारह हजार माइनस सत्रह सौ पचास, सही से चेक करना बताओ, सोलह दो सौ, यही आएगा ना, सोलह हजार दो सौ पचास। अब मैं दोनों से आंसर निकाल के दिखा रहा हूं कौन सा average, average level, minimum level plus maximum level divided by two. चलिए पहले तो ये सॉल्व, मिनिमम लेवल ए का हमें पता चल गया था चार हजार प्लस में सोलह दो सौ पचास डिवाइडेड बाय टू, बताइए सोलह चार बीस, दो सौ पचास करेंगे तो दस एक सौ पच्चीस,
हाँ, दस
एक हजार एक
दस हजार एक सौ पच्चीस। अब दूसरा भी निकाल लेते हैं, दूसरा और वाला, और वाले में क्या था हमारा फॉर्मूला याद है? ई ओ क्यू, बताइए ई ओ क्यू क्या था हमारा? दस हजार मिनिमम का, सॉरी पहले मिनिमम लेवल चाहिए हमें, मिनिमम लेवल चार हजार
दस हजार।
प्लस वन बाय
प्लस में दस हजार डिवाइडेड बाय टू, तो क्या आंसर आ गया?
सात हजार।
नौ हजार आ रहा है मेरा, तो कितना आ गया? नौ हजार। नौ हजार जो मेरा आंसर आया है एक का, और एक का आया है दस हजार एक सौ पच्चीस रुपए, दोनों का आंसर अलग है। आपने चाहे ये वाला सॉल्यूशन किया हो, चाहे एग्जाम में ये वाला सॉल्यूशन किया हो, दोनों ही आपका वैलिड माना जाएगा। ये था हमारा प्रैक्टिकल प्रॉब्लम टू, एक बार इसको नोट करिए। तो देखो एक क्वेश्चन ऐसा है, हम बेसिकली ई ओ क्यू जो निकालते थे वो ई ओ क्यू निकालने का पर्पस क्या होता था हमारा, कि एक ऐसा लेवल बताओ जहां पे हमारा कैरिंग कॉस्ट और एवरेज कॉस्ट क्या आ जाए, बराबर आ जाए, उसे ई ओ क्यू बोलते हैं, इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी। और हमारा मानना ये था कि अगर इतने इतने यूनिट करके आप मंगवाओगे तो आपको नुकसान तो नहीं होगा, खैर, लेकिन अगर आप इस इकोनॉमिक जो हमने एक बेंच मार्क बनाया इससे ज्यादा मंगवाओगे तो कहीं ना कहीं आपका नुकसान होगा, कम मंगवाओगे तो नुकसान होगा। तो इसके बाद भी हम क्या करते हैं, कई बार देख लेते हैं कि ये ई ओ क्यू से आया, क्योंकि जो ये ई ओ क्यू है ये हंड्रेड परसेंट पे काम नहीं करता, ये तो एक हमारा अंदाजा है कि जहां बराबर है नहीं लगेगा, तो कई बार ऐसा भी हो सकता है कुछ अलग से हो। तो हम डिफरेंट डिफरेंट लेवल पे क्वांटिटी को चेक करेंगे। एक बार पाँच सौ मंगा के देखेंगे, एक बार आठ सौ मंगा के देखेंगे, एक बार पंद्रह सौ मंगा के देखेंगे, एक बार दो हज़ार मंगा के देखेंगे। ऐसे हम क्या करेंगे, एक बार ट्राई करेंगे कि यहाँ पे अगर इतना मंगाए तो कितना कॉस्टिंग आएगा, फिर देखेंगे अगर इतना मंगाए तो कितना कॉस्टिंग आएगा, ऐसे चेक करेंगे। तो जब इस तरीके से हम चेक करेंगे तो जहां पे सबसे मिनिमम कॉस्ट आएगा तो हम बोलेंगे EOQ छोड़ो, हम ये वाला क्या करेंगे, यूनिट ऑप्ट कर लेंगे। तो यही क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में कहता है कि organisation receive offer to quantity discount. एक जगह गया वो सामान लेने, सामान लेने गया तो वो उसने, दुकानदार ने बोला होगा भाई तुम EOQ के चक्कर में क्या पड़ रहे हो, मैं बताता हूं कितने कितना सस्ता पड़ेगा। उसने बोला भाई आपको चौदह सौ रुपए का एक यूनिट पड़ेगा अगर आप पाँच सौ यूनिट से कम लोगे तो। अगर चार सौ निन्यानवे यूनिट लोगे, या आप बोलते हो ना सर मुझे चार सौ यूनिट दो, तो मैं बोलूंगा एक यूनिट कितने का पड़ेगा आपको, चौदह सौ। अब आपने पूछा सर इसका डिस्काउंट नहीं मिलेगा कि चौदह सौ यूनिट ले रहे हैं हम, चार सौ यूनिट ले रहे हैं, तो मैंने बोला एक काम करो ना, पाँच सौ से अगर आप हजार यूनिट लोगे ना तो जो सामान मैं आपको चौदह सौ का दे रहा हूं वो मिल जाएगा आपको तेरह सौ। हमारे कंपनी की पॉलिसी है, आप इस यूनिट के हिसाब से अपने डिस्काउंट को बढ़ा या घटा सकते हो। फिर बोला मैंने आपको अगर आप हजार से दो हजार में जाओगे ना तो और डिस्काउंट करेंगे आपको तेरह सौ साठ, दो हजार से तीन हजार में जाओगे तो इसके बाद तेरह सौ बीस हो जाएगा आपके तीन हजार से जब ऊपर लोगे। तो इसी तरीके से इसने बताया, यानी अगर मैं पाँच सौ से लेस देन की बात करूं तो कोई भी यूनिट ले लो, एक्स वाई जेड चार सौ, तीन सौ, दो सौ, चार सौ निन्यानवे, सबका रेट क्या आएगा चौदह सौ। लेकिन एक हमें यहाँ पे यूनिट बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखो, तो मैं यहाँ पे स्टार्टिंग करता हूं, सपोज करो पाँच सौ से कम क्या रखूं, मैं अपने मर्जी से चार सौ मान लेता हूं। आप यहाँ पे ना तीन सौ निन्यानवे, साढ़े तीन सौ जो इच्छा करे वो मान सकते हो। और उसके बाद आप इस तरीके से आप ट्रायल कर सकते हो, मतलब कि हम एक देखेंगे कि किस पे मिनिमम कॉस्ट आएगा और हर बार सेम आंसर आएगा। हालांकि इस क्वेश्चन में बोल दिया इसने, आप जो क्वांटिटी मानना है ना वो मानना है, सबसे लास्ट लाइन में कह दिया चार सौ, पांच सौ, हजार, दो हजार और तीन हजार मानना है। यानी आप मुझे जो ये काम करके दिखाओ, एक चार सौ पे करके दिखाओ और एक पांच सौ पे करके दिखाना और एक हजार पे करके दिखाना और दो हजार पे, और इसी से यूनिट पे बताओ। तो क्या बताएं भाई, जहां पे मिनिमम कॉस्टिंग आएगी वो बता दो कौन से जगह पे मिनिमम कॉस्टिंग होगी, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मिनिमम कॉस्टिंग बता देंगे। लेकिन एनुअल जो डिमांड रहेगा ना, वो एनुअल डिमांड आपको नीचे क्वेश्चन में कहता है कि भाई पांच हजार यूनिट रहेंगे, तो पांच हजार यूनिट खरीदूंगा, एक एक बार करके कितने का खरीदूंगा, चार चार सौ करके खरीदूंगा।
है कि नहीं? मैंने पहला क्या माना है कि भाई मैं चार सौ ही खरीदूंगा, तो पांच हजार अगर खरीदना है तो चार चार सौ करके खरीदूंगा मैं, तो मुझे कितने कितने रुपए का एक यूनिट पड़ेगा? तो मुझे एक यूनिट पड़ेगा चौदह सौ का। बोला हुआ है भाई पांच सौ से कम कितने का पड़ेगा, चौदह सौ। तो ये सत्तर लाख रुपए अप्रॉक्स आ जाता है हमारा, अप्रॉक्स क्या एग्जैक्टली सत्तर लाख, ठीक है। उसके बाद अगर मैं पांच सौ खरीदना स्टार्ट कर दूं तो मेरा कितने रुपए का पड़ेगा बता सकते हो? पांच हजार यूनिट तेरह सौ, तो ये सिक्सटी नाइन लाख का। अगर मैं हजार खरीदने लग जाऊं तो कितने का पड़ेगा? बुक में देखो रेट गिवन है, तेरह सौ साठ का पड़ेगा, समझ में आ रहा है ना, अड़सठ लाख पड़ेगा। अगर इसके बाद दो हजार खरीदूंगा तो क्या पड़ेगा, सड़सठ लाख। तीन हजार खरीदूंगा तो छियासठ लाख। मल्टीप्लाई कर दिया। ये तो सिर्फ आपको सामान खरीदारी का है, ऑर्डरिंग और कैरिंग भी तो उसी से वराई करेगा हमारा चेंज। यहां पे हमारा ऑर्डरिंग कॉस्ट क्या होगा, हमारा एनुअल डिमांड तो हमारा मान लो पांच हजार है, लेकिन मैं खरीद के तो एक बार में कम से कम चार सौ ही लाऊंगा ना। तो ये पता चल गया कि हमारे कितने चक्कर लगेंगे यहाँ पे, मतलब सामान को लाने में ले जाने में कितने बार राउंड मारूंगा। तो पांच हजार डिवाइडेड बाय चार सौ मैं बारह ट्वेल्व पॉइंट फाइव, और एक बार का कितना खर्चा है क्वेश्चन में गिवन है, तो ये आ गया पंद्रह हजार रुपए। यानी आप जब ये स्ट्रेटेजी फॉलो करोगे ना तो सामान तो आपको अगर चार सौ यूनिट खरीदते हो तो सामान तो आपको सत्तर लाख रुपए का पड़ेगा, और आपको लाने ले जाने का किराया लग जाएगा आपका कितना, पंद्रह हजार। फिर रखने का भी तो खर्चा हिसाब लगाना है। रखने का क्या बोलते हैं, EOQ, यानी हमारा चार सौ है यहाँ पे इकोनॉमिक ऑर्डर हमारे हिसाब से, डिवाइड बाय टू इंटू में कैरिंग कॉस्ट। कैरिंग कॉस्ट देखो कह रखा है कितने परसेंट, ट्वेंटी परसेंट, तो बारह सौ का दो सौ चालीस, बारह सौ का लेंगे ना, तो चार सौ डिवाइडेड बाय टू इंटू में दो सौ चालीस, ये अड़तालीस हजार आ रहा है। अड़तालीस, चेक करते रहिएगा आप, ठीक है। टोटल खर्चा बताओ कितना आएगा, सामान खरीदने का सत्तर लाख, सामान लाने का पंद्रह हजार और रखने का अड़तालीस, तो टोटल खर्चा कितना आएगा?
भैया कैरिंग ऑर्डरिंग कॉस्ट का थोड़ी लेते हैं हम, कैरिंग कॉस्ट वो तो यूनिट का लेते हैं ना।
हाँ हाँ, एक यूनिट कितने का, मेरे माइंड से निकल गया, दो सौ अस्सी का लो, दो सौ अस्सी का, ठीक है।
सिक्स थाउजेंड
इसका क्या आया अमाउंट? हाँ दो सौ अस्सी हमारा दे रखा पर यूनिट, उसका बीस परसेंट कितना आया?
दो सौ अस्सी तो आया भैया,
अच्छा हाँ चौदह सौ का कितना आया ये, फिफ्टी सिक्स था। चलिए ठीक है, ठीक है ना। कैरिंग कॉस्ट हम जो लेते हैं किसका लेते हैं, एक यूनिट का जो खर्चा होता है वो, और चार सौ जो खरीदेंगे तो यूनिट कितने रुपए का मिल रहा है, चौदह सौ, तो चौदह सौ का कितने परसेंट लिया मैंने, समझ में आ रही है बात? ठीक है, तो सत्तर लाख का ये, पंद्रह हजार का ये और छप्पन हजार ये। तो कहने का मतलब है अगर मैं ये स्ट्रेटेजी फॉलो करूं तो मेरा सालाना खर्चा आ जाएगा सत्तर लाख इकहत्तर हजार रुपए, ठीक है ना, सत्तर लाख। अब चलो अगर मैं ये स्ट्रेटेजी फॉलो करता हूं तो यहां पे क्या होगा, पांच हजार, लेकिन एक बार में कितना लेके आता हूं मैं, पांच सौ, और ये तो बारह सौ ही रहेगा एक बार लाने का, तो क्या खर्चा आ जाएगा, बारह हजार रुपए आएगा। समझ में आ रहा है ना। लेकिन यहां पे रेट जब चेंज हो गया तो कैरिंग कॉस्ट भी चेंज होगा, पांच सौ डिवाइडेड बाय, अब दो सौ अस्सी नहीं लेना, अब तेरह सौ अस्सी पे कितने परसेंट लेना है, दो सौ छिहत्तर, पांच सौ डिवाइडेड बाय two, sixty nine thousand. समझ में आ रही है बात आपको? तो बारह हजार plus sixty nine thousand, eighty one plus में सिक्सटी नाइन लाख, सिक्सटी नाइन। तो पहला ऑप्शन तो वैसे रिजेक्ट हो गया, दूसरा अच्छा लग रहा है मुझे। एक बार तीसरे पे भी देखें, यहां पे एक बार में हजार यूनिट ले रहे हैं तो पांच हजार अगर लाना है तो कितने चक्कर लगेंगे भाई, पांच चक्कर लगेंगे डिवाइड हजार करने से। एक बार का खर्चा बारह सौ, तो कितने हो गए, कैरिंग कॉस्ट देखो, ज्यादा सामान ला रहे हैं तो ये बढ़ता जाएगा, हजार लेके आ रहे हैं दो और मल्टीप्लाई बाय, अब कितने का पड़ रहा है, टू सेवेंटी टू, और टोटल कितने, एक लाख पच्चीस हजार। देखो खर्चा बढ़ रहा है, हाँ, तो ये छत्तीस हजार रुपए, ठीक है ना। किस चीज का खर्चा बढ़ रहा है बताओ, रखने का, कैरिंग कॉस्ट क्यों बढ़ रहा है भाई, सामान ज्यादा ज्यादा खरीदोगे तो रखने के लिए जगह तो चाहिए ना। तो भाई अब इसका खर्चा आया मेरा छह चौरानवे, ये तो मुझे इससे भी बढ़िया लग रहा है। मेरे को ते, तीनों में से बोला जाए भाई क्या खरीदना पसंद, मैं तो बोलूंगा तीसरा ठीक है, क्योंकि यहाँ पे सबसे कम कॉस्टिंग आ रही है। चलो एक बार इस पे भी ट्राई करते हैं दो हजार पे। तो दो हजार पे खर्चा क्या आएगा, पांच हजार डिवाइडेड बाय दो हजार। ऑर्डरिंग कॉस्ट क्या होता जाएगा हमारा, कम होता जाएगा, कारण क्योंकि कम बार लेने जाऊंगा मैं। कितना आया, तीन हजार। देखो कितना कम होता जा रहा है। कैरिंग कॉस्ट बढ़ता जाएगा भाई, दो हजार लेने गया दो, और एक यूनिट पे कितना आएगा बताइए। हाँ क्या गड़बड़ कर दिया बताइए, सही से कैलकुलेशन करिए आप, सही है गलत है बताइए, मैं चेक कर लेता हूं। चलिए आप नहीं बता पा रहे तो तीन हजार आएगा। अब एक यूनिट का कॉस्ट बताइए यहां कितना था,
Two sixty.
Two sixty, two sixty eight.
Sixty eight.
अब बताइए कितना आ गया, एक हजार इंटू टू सिक्सटी एट। अब देखो खर्चा तो दो लाख पहुंच गया। क्यों पहुंच रहा है लॉजिकली समझ रहे हो? क्योंकि सामान ज्यादा ज्यादा उठा के ला रहे हो आप, उसको रखने की ज्यादा जगह चाहिए तो रख रखाव का खर्चा बढ़ेगा ही। और ये खर्चा देखो कम होता जा रहा है और ये खर्चा क्या होता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। टोटल कॉस्ट क्या आएगा भाई, सड़सठ लाख तो माल का पड़ गया, तीन हजार मंगवाने का, टू सिक्सटी एट, ये सिक्सटी नाइन सेवेंटी वन आ गया, ठीक है, सिक्सटी नाइन सेवेंटी वन आ गया, ठीक है। चलो अगले का देखते हैं, तीन हजार तो पांच हजार डिवाइडेड बाय तीन हजार
दो हजार
कितना आएगा, और कम हो गया क्योंकि कम बार जाना पड़ रहा है ना हमें, लेकिन रखने का खर्चा देखना बढ़ जाएगा, ज्यादा सामान लेके आ रहे हो तो यही तो हमारा है।
तीन छियानवे।
तीन छियानवे देखो कितना बढ़ गया। आपने होशियारी यहां पे तो दिखा दी सस्ते खरीद के, लेकिन यहां पे आपकी होशियारी बेकार हो गई क्योंकि ये ज्यादा बढ़ गया आपको, ठीक है ना।
Sixty nine thousand ninety eight nine lakh ninety eight thousand.
कितने, sixty, ये लो। अब एग्जामिनर बोलता है भाई आप बता दो सबसे बढ़िया कौन सा है बिजनेसमैन के लिए, तो आपने बोला सर सबसे सस्ता तो यही पड़ रहा है, तो हमें कितने यूनिट खरीदना चाहिए, हजार यूनिट एक बार में खरीदारी करेंगे तो साल का जो खर्चा होगा ना, सब कुछ लेके, कैरिंग कॉस्ट, ऑर्डरिंग कॉस्ट, सब कुछ लेके हमारे लिए क्या होगा, बेस्ट। तो ऑप्टिमाइज लेवल क्या होगा हमारा, क्वेश्चन में देखो क्या पूछा है, एनुअल डिमांड दे रखा है, ये दे रखा है, the purchase department you considered following purchase option advice which which among them will be most economical order quantity. सबसे बढ़िया कौन सा है ये बताओ, most economical. Present the relevant information tabular, tabular में कर दिया और ये हो गया। इसके नीचे लिखोगे क्या, one thousand unit E O Q most economic order quantity. बस नीचे नोट में हमें ये लिखना है, खत्म। समझ में आई बात आपको? अब फटाफट नोट करिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह।
अब देखो एक हमारा थ्योरी आता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरी कह लो इसे, और हर बार एग्जाम में पूछा ही जाता है, और सेकंड चैप्टर थ्योरी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रैक्टिकल तो आना ही आना होता है। क्वेश्चन आता है कि भाई आप मुझे बिन कार्ड और स्टोर लेजर में डिफरेंस बताएं। तो सबसे पहले बिन कार्ड होता क्या है, अगर हमें ये पता चल जाए, और तो स्टोर लेजर होता क्या है, तो हम इजीली इन दोनों में डिफरेंस बता सकते हैं। बस ध्यान से आपने समझना है, और बेस मैं बताऊंगा और आपको खुद पता चल जाएगा कि इसमें क्या एक्टिविटी होगा, ठीक है ना। अब मैं बिन कार्ड, वैसे तो आप सब ने कभी गोडाउन के चक्कर लगाए नहीं होंगे कि गोडाउन में, क्योंकि स्टोर लेजर है कहाँ पे बनता है, गोडाउन का काम है ये सारा। नॉर्मली आप सब ने वैसे दुकान पे गए होंगे, तो मैंने कई जगह पे देखा है, दुकान पे गया हूं तो जहां पे आपका फूड आइटम मिलता है तो वहां पे मैंने देखा है, मान लेते हैं कि एक ऐसा जार है, स्पेशली वहां देखा है मैंने, तो वहां के दुकानदार ना परेशान हो जाते हैं। मान लो इसके अंदर कुछ उसने मान लेते हैं कि दाल डाला हुआ है, इस जार के अंदर मान लेते हैं कि उसने दाल डाला हुआ है, तो जो भी कस्टमर आता है, दो तीन वैरायटी है, तो बार बार पूछता है भैया ये कितने का, ये कैसे दिए, मॉल वगैरह की मैं बात कर रहा हूँ, और वैसे नॉर्मल भी कैसे दे रहे हो भैया, बार बार पूछता है। तो दुकानदार पता है क्या करता है, एक स्लिप लिख के इसके अंदर डाल देता है, जैसे कि मान लो पचास रुपए केजी है तो पचास रुपए केजी लिख के डाल दिया, तो दुकानदार की समस्या खत्म हो गई। कोई पूछने आता है तो जो जो पढ़ा लिखा नहीं है तो वो तो पूछ ही रहा है, बाकी कुछ समझदार है वो बोलता है पचास रुपए किलो है, और पूछने की टेंशन खत्म है। तो ये जो पर्ची डाला है इसमें क्या है, सिर्फ अमाउंट है, ये तो हमने देखा है। लेकिन हमारे स्टोर के अंदर जो हमारा गोडाउन है वहां से तो माल बिकता नहीं है। माल जो बेसिकली बिकता है वो बिकता है शोरूम से, और हम जो अकाउंटिंग सीख रहे हैं ना अभी तक वो गोडाउन की सीख रहे हैं, और लास्ट तक भी गोडाउन की ही सीखेंगे, शोरूम का तो फाइनेंस के पार्ट में चला जाएगा। तो भाई इसके अंदर होता क्या है कि हमें बहुत सारे टाइप के हमारे पास स्टॉक पड़े होते हैं, तो बेसिकली वहां पे हमें लिख के रखना होता है। जैसे कि मान लो मेरा दाल का ही काम है, तो एक जगह थोड़ा दाल है, फिर थोड़ा दाल है, थोड़ा दाल है, सब एक ही किस्म का दाल, मान लेते हैं चने का दाल है पूरे गोडाउन में, और मैं दूसरा काम ही नहीं करता, अलग अलग पैकेट अलग अलग काम। तो मैं हर किसी पे लिखूंगा बीस किलो लिखूंगा मैं क्वांटिटी, पच्चीस किलो, ताकि मुझे याद रहे कि इस कट्टे के अंदर, इस बैग के अंदर कितना है। और मैं उठा के सीधा बोले, शोरूम से फोन आए कि भाई इतना का एक काम करो बीस किलो भिजवा दो, तो मैं ढूंढूंगा कि बीस किलो वाला कौन सा उठा के दे दिया मैंने, यही होगा। लेकिन यहाँ पे तो आप बेसिकली रेट देखते हो, तो ये तो शोरूम की बात होगी। तो जो मैं ये पर्ची लिख के इसमें डाल रहा हूँ ना, इस पर्ची को बिन कार्ड बोला जाता है। बिन कार्ड किसे बोलेंगे हम? जो उसमें पर्ची। अब हर पर्ची में क्या लिखा हुआ है, पर्ची हो या गत्ता बना के डाल दिया हो, बोर्ड बना के डाल दिया हो, एक्स वाई जेड टेप लगा दिया हो, कुछ भी बोल सकते हो, उसे क्या बोलते हैं? बिन कार्ड। बिन कार्ड में सिर्फ क्वांटिटी लिखा होता है, रेट नहीं लिखा होता। कई जगह पे अगर लगता है कि भाई दो किस्म के हमारे पास दाल है तो रेट वाला भी डाल देगा, देखने में तो एक ही जैसा लगता है बट प्रोटीन है नहीं है, पुराना नया, वो चक्कर होगा उनका, रेट भी लिख देता। तो मेनली होता है क्वांटिटी। स्टोर लेजर क्या होता है इसके अंदर, जैसे कि स्टोर लेजर क्या होता है, जैसे मान लेते हैं कि एक मेरा ये दुकान है, ये दुकान है, इसके बाद एक और ये मान लेते हैं दुकान। अब इस दुकान के अंदर जो सामान था, और इसको मैं शोरूम का नाम दे देता हूं, शोरूम है ये, यहां पे सामान क्या होगा बताओ? बिकेगा। और इससे कनेक्टेड कौन होगा? सीधा जो सामान खरीदने आएगा उसको क्या बोलेंगे? सीधा कस्टमर होगा। अब इसके पास जो सामान आता होगा ना, ये पहले कहीं ना कहीं स्टोर करता होगा, ये कहीं ना कहीं क्या करता होगा, स्टोर करता होगा सामान। और जहां स्टोर करता है ना उसको क्या बोलते हैं बताओ? गोडाउन। मैं गोडाउन मान रहा हूं इसको, ठीक है ना। उसको क्या बोलेंगे हम बेसिकली के गोडाउन में, गोडाउन में सामान स्टोर करता है। अब गोडाउन में भी कहीं ना कहीं से सामान आता होगा, कहां से सामान आता होगा पता है? एक होगा हमारा फैक्ट्री या होलसेलर, जो भी हो सकता है, मान लेते हैं फैक्ट्री से। तो बेसिकली फैक्ट्री से सामान आता रहता है यहाँ पे, है कि नहीं। उसके बाद यहाँ सामान स्टोर हो रहा है अलग अलग बैग में, अलग अलग बैग में। इसका जैसे यहां से फोन आता है ये यहां से भेजता रहता है, ठीक है। तो यहां से जो सामान आ रहा है वो रिसीव कर रहे हैं, और यहां से सामान आ रहा है वो क्या कर रहे हैं, इशू कर रहा है। उसे क्या कर रहा है, इशू। बेच नहीं रहा ये, बेचने का काम तो शोरूम वाले का है, इशू कर रहा है। तो इसको ना एक ये रजिस्टर में मेंटेन कर लेता है, जो कि हमने लीफो, फीफो, वेटेड एवरेज ये सब सीखा हुआ है, आगे हम देखेंगे भी। इसको ना रजिस्टर में मेंटेन कर लेता है। कैसे रजिस्टर होता है इनका, कुछ इस तरीके का रजिस्टर बना लेगा। यहां पे लिखेगा डेट, यहां पे लिखेगा रिसीव, यहां पे लिखेगा इशू, यहां पे लिखेगा बैलेंस। उसके बाद लीफो है तो जो भी मेथड है last in first out, FIFO है फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, उसके अकॉर्डिंग इस लेजर को मेंटेन करता रहता है। तो ये वाला जो काम होता है ना, ये कौन करेगा, एक अकाउंटेंट करेगा ये काम, ठीक है ना। ये काम कौन करेगा, अकाउंटेंट करेगा, और दूसरा पर्सन नहीं कर सकता इस काम को। इस काम को कौन करेगा, अकाउंटेंट। तो बेसिकली जो ये लेजर है ना, इसको हम बोलते हैं स्टोर लेजर। और बिन कार्ड क्या होता है, कार्ड जिसके अंदर लिखा होता है हमारा, उसे क्या बोलते हैं? बिन कार्ड बोलते हैं। तो पहले तो आप मतलब समझो और माइंड के अंदर एक इमेज क्रिएट करो कि भाई बिन कार्ड ऐसा दिखने में है और स्टोर लेजर ऐसा दिखने में है, ठीक है। फिर डिफरेंस बड़े आसानी से हो जाएगा। अब मैं स्टाफ की भी बात करूं तो, अब मैं रिकॉर्डिंग की बात करूं तो ये तो गोडाउन के अंदर ही काम हो सकता है, सड़क पे बैठ के तो मैं सब पे नहीं लगा दूंगा इसे, लेकिन ये बाहर टेबल में धूप में बैठ के भी काम किया जा सकता है, स्टोर लेजर बनाया जा सकता है। तो ये इनसाइड गोडाउन होता है और ये इनसाइड आउटसाइड बोथ साइड हो सकता है, बेसिकली आउटसाइड ही होता है ये। इसको कोई भी कर सकता है। मजदूर को बोला सही से तोलना और इसके अंदर पर्ची ठीक से लिख के लगा दो, तो जूनियर स्टाफ और ये सीनियर स्टाफ करेगा, ठीक है ना। पहले ये होगा, उसके बाद ये होगा। देखो डिफरेंस, और कई बार डिफरेंस आया हुआ है एग्जाम के अंदर। तो फर्स्ट पहले ये होगा, इसके बाद ये वाला पॉइंट होगा, ठीक है। स्टोर लेजर हमारा ये गोडाउन के अंदर का काम होता है, गोडाउन डिपार्टमेंट का काम है, और ये अकाउंट डिपार्टमेंट का काम है। ये भी तो एक डिफरेंस के अंदर आ गया हमारा। तो इस तरीके से हम बहुत सारे डिफरेंसेस बता सकते हैं। अगर मैं कुछ डिफरेंसेस आपको बताऊं, आपके बुक में तो नहीं है, मैं बस हेडिंग हेडिंग नाम बोलूंगा, आप मुझे बताना कि डिफरेंस क्या होगा। सबसे पहले मैं बताता हूं, सबसे मीनिंग तो आपको वैसे लिखना है, मीनिंग तो आपको लिखना पड़ेगा। अब ये डॉक्यूमेंट की बात करूं तो ये रिकॉर्डिंग डॉक्यूमेंट होता है और ये अकाउंटिंग डॉक्यूमेंट होता है, क्योंकि ये अकाउंटिंग के पर्पस के लिखते हैं। अब मैं बत, बताता हूं रिस्पॉन्सिबिलिटी। रिस्पॉन्सिबिलिटी में समझ रहे हो क्या होता है, किसके काम करने की जिम्मेदारी है, तो इसको कौन काम करेगा, जो स्टोर के अंदर देख रेख कर रहा है, स्टोर कीपर, और इसकी कौन करेगा, अकाउंटेंट। इसके लिए कौन चाहिए, तो रिस्पॉन्सिबिलिटी बेस पे कर दिया। Location inside and outside. Detail, इसके अंदर क्या क्या डिटेल होगा, क्वांटिटी। लेकिन यहां पे हमने देखा कि क्वांटिटी भी है, रेट भी है, टोटल भी है, सारा डिटेल है। तो क्या ये भी हमारा डिफरेंस का एक पार्ट बन गया, ठीक है। इसके बाद अब मैं बताऊं तो इंटर डिपार्टमेंटल ट्रांसफर, ये वैसे थोड़ा सा अलग सा पॉइंट है, एडवांस पॉइंट है। इंटर डिपार्टमेंट मतलब एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट में ट्रांसफर होता है, तो इसमें डिटेल नहीं होता, लेकिन यहाँ पे डिटेल हमारा होता है। इसके बाद रिकॉर्डिंग मैंने बता दिया, इसे रिकॉर्डिंग इंडिविजुअली करते हैं। इसकी रिकॉर्डिंग कैसे होगी, एक कट्टे में एक ही लिखेंगे, एक बैग के अंदर एक ही लिखा जाएगा, लेकिन इसके अंदर क्या होगा, दस बैग है तो दसों बैग को मिला के एक साथ। तो जब एक साथ हम सामान लिखते हैं ना तो उसको बोलते हैं समराइज करना। उसको क्या बोला जाता है, यहाँ पे रिकॉर्डिंग समराइज फॉर्म में होता है, यहाँ पे इंडिविजुअली फॉर्म में। बड़ा ही आसान था, ठीक है। क्वांटिटी, तो एक क्वेश्चन तो ये मान लो कि आपके एग्जाम में कंफर्म है, Store card, store ledger और बिन कार्ड के बीच में डिफरेंस, या what do you mean by the bin card, और बिन कार्ड के अंदर क्या क्या डिटेल होते हैं, इसका फॉर्मेट बनाइए। आपके बुक में बिन कार्ड का फॉर्मेट बनाया हुआ है, तो फॉर्मेट में क्या है, सिंपली एक बार देखना है और वो बन जाएगा। तो ये एक थ्योरी भी हमारा खत्म हो गया, और इस थ्योरी को लिख लो अपने रजिस्टर पे, what is the difference between the store ledger and bin card, और इंपॉर्टेंट मार्क कर दो।